हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ veg cutlet banane ki recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आज मैं इसे बनाऊंगी विदाउट अनियन एंड गार्लिक। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाए। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिया है थोड़े से कॉलीफ्लावर जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, एक शिमला मिर्च जिसे भी मैंने कट कर लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे ग्रेट कर लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च जिसे फाइनली चॉप कर लिया है, एक गाजर जिसे ग्रेट कर लिया है, थोड़े से कैबेज इसके लंबे स्लाइसेस कट कर लिए हैं और थोड़े से मटर। आप अपने पसंद की सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं जो इजीली अवेलेबल हो। मैंने कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म कर लिया है। इसमें ऐड किया है एक चम्मच जीरा। अब इसमें ऐड करूंगी अदरक, हरी मिर्च। इसे अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। अब इस पे मैं एक एक करके ऐड करूंगी सारे वेजिटेबल्स। अब इसमें ऐड करूंगी स्वाद अनुसार नमक। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी। हमारी सब्जियां अच्छी तरह से पक चुकी हैं। अब गैस को ऑफ कर लेंगे। मैंने लिया है आधा कटोरी कॉर्नफ्लोर। मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा पानी। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके एक घोल तैयार कर लेंगे। इसकी एक अच्छी सी पोरिंग कंसिस्टेंसी है। मैंने लिया है तीन बॉईल किए हुए आलू जिसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है। इसमें ऐड किया है थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से मसाले, आधा चम्मच जीरा धनिया पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच chaat masala, one fourth spoon red chilli powder, स्वाद अनुसार नमक। आप इसमें थोड़ा ही नमक ऐड करें क्योंकि हमने सब्जियों में भी नमक ऐड किया है और चाट मसाले में भी नमक होता है। इसमें ऐड किया है कुक्ड वेजिटेबल्स। दो ब्रेड की स्लाइस को जार में डालकर अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। मैं ग्राइंड किए हुए ब्रेड को इसमें ऐड करूंगी, इससे एक अच्छी बाइंडिंग मिलती है। अब इसमें ऐड करूंगी थोड़े से क्रश्ड पीनट्स, इससे बहुत अच्छा क्रंचीनेस आता है। इन सबको अच्छी तरह से अब मैं मिक्स कर लूँगी। इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है।
मैंने अच्छी तरह से हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें से मैं थोड़ा पोर्शन लूँगी कुछ इस तरह से और हथेली के बीच में रोल करते हुए इसे हल्का प्रेस करके एक टिक्की का शेप दे देंगे। अब मैं टिक्की को कॉर्नफ्लोर की घोल में डिप कर दूंगी। अब इस पे मैं अच्छी तरह से कोट कर लूँगी Bread crumbs. Bread crumbs बनाने की recipe का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया है। इसी तरह मैं बाकी टिक्कियों को भी तैयार कर लूँगी। आप इन टिक्कियों को 10 दिनों तक फ्रिज में अच्छी तरह से स्टोर कर सकते हैं। आपको इन्हें जब भी खाने का मन हो आप इन्हें फ्राई कर लें। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं इन्हें शैलो फ्राई करूँगी। मैंने पैन में तेल गर्म कर लिया है। अब एक एक करके मैं इसमें टिक्कियों को ऐड करूँगी। हम इन टिक्कियों को पलटकर अच्छी तरह से दोनों साइड से शैलो फ्राई कर लेंगे। हमें फ्लेम को मीडियम हाई रखना है। टिक्कियाँ अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं। अब इन्हें हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो चलिए अब इन टिक्कियों की हम प्लेटिंग कर लेते हैं। मैंने लिया है दही, इसमें थोड़ा सा चीनी डाल के इसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। मैंने लिया है इमली की चटनी और धनिया की चटनी। इन दोनों चटनियों को बनाने की recipe का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया है। इस पे ऐड करूँगी मैं green chutney. इसके टॉप पे ऐड करूँगी मैं दही। अब इस पे मैं ऐड करूँगी इमली की चटनी। अब इस पे मैं प्लेस करूँगी टिक्कियाँ। अब इस पे मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी green chutney, दही, इमली की चटनी। इस पे ऐड करूँगी थोड़े से क्रश्ड पीनट्स। इस पे ऐड किया है थोड़े से भुजिया सेव। तो पेश है गर्मा गर्म veg cutlet. हमारी veg cutlet बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। I am sure friends, इसे देखते ही आपके मुंह में भी पानी आ रहा होगा। तो फिर देर किस बात की है, आप भी मेरे इस बताए हुए recipe को ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस को कमेंट सेक्शन में शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हमारे channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching. Stay connected, enjoy.